अगले जन्म में अर्जुन नहीं, इस पांडव को पति के रूप में पाना चाहती थीं द्रौपदी। महाभारत में कौरव और पांडवों के अलावा द्रौपदी का कई जगहों पर जिक्र किया गया है। द्रौपदी अकेली ऐसी महिला थी जिसका 5 पांडवों के साथ विवाह हुआ था। द्रौपदी को अर्जुन ने स्वयंवर में मछली की आंख भेद कर पाया था। ऐसे में कहा जाता है कि द्रौपदी 5 पांडवों में अर्जुन को सबसे ज्यादा प्यार करती थी। इसकी वजह 5 पांडवों में भीम ही एक ऐसा था जिसने द्रौपदी के साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ सबसे पहले आवाज उठाई थी। द्रौपदी का चीर हरण के समय भी सभी पांडव मौन खड़े रहे, लेकिन भीम ने विरोध किया था। दुशासन वध की प्रतिज्ञा भी भीम ने ली और द्रौपदी के इस प्रण को पूरा किया। अंतिम समय में जब पांचों पांडव और द्रौपदी स्वर्ग जा रहे थे, तब अचानक द्रौपदी का पैर फिसल गया। द्रौपदी खाई में गिरने वाली थी। उससे पहले भीम ने उनका हाथ पकड़कर बचा लिया। तभी द्रौपदी ने कहा कि अगर अगला जन्म मिले तो मैं फिर से भीम की पत्नी बनना चाहूंगी। यहां दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।